नमस्कार दोस्तों, दोस्तों स्वागत है आपका हमारी यूटूब चानल पर दोस्तों कभी आपने सुना है कि नहाते वे वशीकरन करना? जी हाँ एक ऐसा वशीकरन जिसके लिए आपको किसी चीज की अवशकता ही नहीं है बिना सामगरी के स्नान करते हुए वशीकरन आपको पता है इस वशीकरन को स्नान करते हुए करने की सल्हा क्यों दी गई है या वशीकरन जो बनाया गया है वो स्नान करते हुए क्यों बनाया गया है क्योंकि ये एक ऐसा वक्त है जिस वक्त आपको कोई देख नहीं रहा होता, ना कोई देख रहा है, ना कोई सुन रहा है, ना कोई आपको अवाज लगाएगा, कोई पुकारेगा भी नहीं, और कोई आप से कुछ नहीं कहेगा, जी हाँ, ये कैसा वक्त है, जिस वक्त आप पूर तहां अकेले होते हैं, एक अगर चाहते हैं सही तरीके से वशी करन करना तो इस विधी को आपको सही तरीके से करना है और अगर आपने इस विधी को सही तरीके से किया तो ये वशी करन होने से कोई नहीं रोक सकता कोई ऐसा व्यक्ति नहीं है जो इस वशी करन की काट कर सके तो आईए बताते हैं कि किस तरहां आपको ये विधी करनी है, आपको जो है सबसे पहले इस नान के लिए जब आप जाएंगे बात्रूम में जाना है, तो एक बात का विशेश ध्यान रखे कि आपको शावल से नहीं नहाना, आपको बाल्ती में पानी लेकर बाल्ती और मक से नहाना है, और नहाना किस तर पर डाल लेने हैं और एक मंत्र का जाप करना है जी हां जो मंत्र मैं आपको बताने जा रही हूं उस मंत्र का आपको जाप करना है और वो मंत्र जो है मैं आपको बताऊंगी किस तरहां आपको उस मंत्र का उचारण करना है और बस मंत्र का उचारण करते ही उसके मात्र एक या आपके वश में हो जायगा तो आईए में बताती हूं कि 21 मगजे पानी गिराने के बाद आपको कामदेव मोहिनी मंतर बोलना है और आईएए बताते हैं कि वह मंतर क्या है जिस मंतर को बोलने के बार यह विधी संपन हो जाएगी और एक दो प्रचंड मंत्र का प्रियोग आपको नहाते वक्त पानी डालने के बाद इस मंत्र का उचारण करना है और इसके एक दो घंटे बाद वो इंसान वो शक्स वो सदस्य जो भी जिस पर भी आपने वशेकरन किया है वो पूरी तरह आपका हो जाएगा और आपके पास आजाएगा और हमेशा के लिए सिर्फ और सर्फ आपका ही रहेगा आपकी कही बात उसे सच लगेगी दूसरों की कही बात उसे जूट लगेगी कोई उसे कुछ भी कहले वो सिर्फ मानेगा आपकी और आप अगर यह चाहते हैं तो इस विधी का सही प्रकाव से प्रियोग कीजेगा कालेंगी क्योंकि ऐसी कोई समस्या नहीं है जिसका हल गुरुमाता के पास ना हो तो आप चाहते हैं अपनी हर समस्या का हर परिशानी का हल तो गुरुमाता को कॉल करें स्क्रीन पर दिये गए नंबर पर उनको अपनी परिशानी बताएं और वो आपको बताएंगी कि किस तरह हाँ अपनी परिशानी से बाहर निकल सकते हैं अपने दुखों का निवारण कर सकते हैं तो गुरुमाता को कॉल कीजे और अपनी समस्थ्य का समरहान कीजे और अपने आप को खुशहाल बनाईगे फिलाल दीजे इजासद फिर हाजर होंगे एक नई वीडियो के साथ जिसमें आपको बताएंगे कि किस तरह आप वशी करण कर किसी को अपना बना सकते हैं जय माता दी दोस्तो